नमस्ते, वेलकम बैक टू तु तु विलका स्टेल्स, कैसे हो आप सब, I hope आप बहुत अच्छे होंगे, खुसाल और सेहत मन्द होंगे, आज मैं आप सब को बताती हूँ, वैसलीन की क्या क्या फायदे होते हैं, और इसको हम कहां मतलब कैसे कैसे यूज़ करते हैं, इसका तो हम लोग इसके क्या स्किन पे ही मतलब यूज़ करते हैं, कि मतलब हमारे ड्राइ स्किन है, तो उसको हम उसराइजर रखते हैं, इसलिए हम इसे यूज़ करते हैं, आज मैं आप सब को बताती हूँ, यह वैसलीन, स्किन, प्रोटोलियम, जैली, वरिजनल, मतलब इसका क्या फायदा है, वो आज मैं आप सब के साथ इस वीडियो में शेयर करूँगी, और इसके बहुत फायदे होते हैं, यह बहुत अच्छा होता है, मितलब इसको यूज़ करना, मैं आज आप सब को इस वीडियो में बताने वाली हूँ, देखियो, मैंने ले लिया अब मैं इसमें यह देखिये, यह इतना सा, यह वैसलीन ले लिया है, यह देखिये, इसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा, दो तीन, नेम बूगे अब मैं इसको क्या करूँगी, इसको यह से मिक्स करूँगी, यह देखिये, मताराम से मिक्स हो जा रहा है, यह देखिये, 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 अब इससे क्या करना है इसको क्या करेंगे इसको मैं अपने जो अंडर आइस डार्ट सर्कल होते हैं उसको यह मतलब हटाने के लिए यह काम करेगा तो इसको क्या करना है थोड़ा सा वैसलीन दो तीन निम्बू की भूंदे और उसके बाद इसको ऐसे ही यह अंडर आई वो डार्ट सर्कल पैसे इसको यूज करना है आपको यह देखिए लगाने के बाद इसको बीस मिनट के लिए हम छोड़ देंगे अच्छे से लगा के यह देखिए इसको बीस मिनट के लिए छोड़ देना है और उसके बाद इससे क्या करना है यह किसी काट यह एक कॉटन के इससे पूंच लेंगे देखिए इसको इससे सफ कर देंगे यह है और आप इसको साथ दिन तक करिए फिर देखिए आपको इसका रिजल्ट क्या मिलता है आपको परड़ इसको सूने से पहले करना है उसके बाद पोचने के बाद इसको पॉनी से धुल लेना है और आप देखिए इसका रिजल्ट क्या आता है इससे बहुत जल्दी आपके अंडर आइस डार सरकर ठीक हो जाएंगे बट इसको परड़े साथ देश तक मतलब करना इसको दूसरा मेथट क्या है वह मैं आपके साथ शेयर करती हूं यह देखिए यह मैंने लिया है यह अब मैं इसमें डालूंगी यह दूद दूद को इसमें मैं नॉर्मल दूद है दूद को इसमें मिला लोंगी यह कँब तक परड़े रूंगी जडै है जे पक है यह जब है शुद जर है यह तो आओस लोbes पक्कृण के अदोरई स्टर्म हां चुछ मैं यह अच्छे से यह देखिए यह अच्छे से मिल गया है अब इसे क्या करना है यह अच्छे से मिल चुका है इसको क्या करना है ऐसे ही अपने इसको लगा के इसको ऐसे ही लगा लेना है फेस पे अपने लगा लेना है लगाने के बाद इसको इसे दीरे दीरे इसकी मसाज क्यों नहीं है इसके बाद इसको ऐसे छोड़ देना है यह अपने स्किन पर अप्लाई करना है इसको दीरे दीरे ऐसे करने के बाद इसको इसे छोड़ देना है 20-25 मिनट के लिए फिर उसके बाद क्या करना है इसको एक कॉटन से ऐसे पूछ लेना है यह देखिए पूछने के बाद इसको इसको मुझे रात को करना है दिन में नहीं रात को सुने से पहले यह देखिए और इसके बाद सुबह नॉर्मल पानी से इसकुन को वाश कर लेना है फिर देखिए आपकी स्किन कितनी सॉफ्ट और मॉस्राइज रहती है आपकी स्किन को यह देखिए इसका तीसरा यूज क्या है वो मैं आज बतारती हूँ जैसे आप यह देखिए नेल्स है तो नेल्स में से हम लोग नेन पेंट लगाते हैं तो यह क्या होता है कि मतलब हमारे बगल बगल यहां पे साइड में से लग जाता है तो उसके लिए मुझे क्या करना है यह यह देखिए ऐसे ऐसे ही इसको साइड साइड में लगा लेना है इससे क्या होगा कि नेन पेंट मेरी यह बहुत नहीं लगेंगी और अच्छे से नेल्स में अपलाई हो जाएगी ऐसे ही आपको इसको करना है इसका यह तीसरा मेर्थवड है यह देखें इसको ऐसे ही बगल बगल वैसिन को लगा लेना है उसके बाद आप जब नेल्स में अपलाई करोगे तो बिल्कुल भी आपके साइड में नहीं लगेगी और अच्छे से आपके अपलाई हो जाएगे और जब हम कभी चूड़ियां पहनते हैं तो कभी क्या होता है हमारी चूड़ियां क्या होता है बहुत ज़ादा मतलब अंदर जाने में बहुत प्राबलम हो जाती है रोचूड़ी हमें बहुत बसंद होती है हम लोग पहन नहीं पाते हैं उसके लिए हमें क्या करना है ऐसे बगल वैसलीन लेक इस पे वैसलीन ऐसे से इसको लगाना है उसके बाद हम उकरके और चूड़ी अंदर मतलब अपने डाल सकते हैं चूड़ी कंगन जो भी आप पहन रहे हो आप डाल सकते हैं तो अब देखिए आराम से आपका आपके उस पे आराम से चल जी वैसलीन के बहुत फायदे होते हैं अब प्लिस एक बार ट्राइग करिए यह तो सभी को पता है कि वैसलीन के ब जोड़ी में अपका आपका नहीं हैं ट्ले का में जी एक हो आपको के बट सकते हैं